आपको ये तो पता ही होगा, कि मनुष्य द्वारा किये गए कर्म इतने शक्तिशाली होते हैं, कि वो उसका पीछा कभी नहीं छोड़ते, यहां तक कि मनुष्य की सद्गती, दुर्गती, अगला जन्म और अगले जन्म के भी सुख, दुख सब मनुष्य के कर्मों पर ही निर अगले जन्म में किसी न किसी रूप में जरूर मिलता है, इस वीडियो में हम आपको कर्मों की गती को उदाहरन सहित समझाने का प्रयास करेंगे, क्रिपया वीडियो को पूरा देखें, और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, मनुष्य द्वारा किया जाने वाला प्र पूरे विश्व में कैसी भी परिस्थिती आ जाए, या अन्य कोई व्यवस्थाय आए, पर अंतुन तो एक पिता के सभी बेटे एक जैसे होते हैं, ना ही एक गाय की सभी बचिया, एक जैसे दूद देने वाली होती है, तथा ना ही एक गुरु की कक्षा में पढ़ने वाल एक जैसे मकान में रहकर भी सभी एक जैसा सुख नहीं भोग पाते हैं, एक ही पद पर बैठा हुआ, एक आदमी तो सम्मान प्राप्त कर लेता है, लेकिन कोई दूसरा व्यक्ति उसी पद पर बैठ कर वो स्थान प्राप्त नहीं कर पाता, क्योंकि बाहर से आप कुछ भी ओचा करने का प्रयास करते हैं, वे सोचते हैं कि हमने इनका भागय बना दिया, भागय लिखने वाला मनुष्य नहीं विधाता है, जो वे लिखते हैं, वो जीवन में जरूर सामने आता है, मनुष्य किसी का भागय निर्मान नहीं कर सकता, मनुष्य का स्वभाव है कि वो ह कर्म अच्छे हैं वो अच्छा फल देंगे और जो बुरे हैं वो बुरा फल देंगे इसे हम कथा द्वारा और भी सरलता से समझने का प्रयास करेंगे एक बार एक गाम में भगवान शिव का अती प्राची मंदिर था वहां हर रोज एक पंदित और एक चोर आते थे पंदित अत्यंत भक्ती भाव से शिवलिंग पर फल और दूद चड़ा कर पूजा करता था वो वहीं बैटकर शिव स्तोत्र का पाठ करता और घंटो श्रद्धा से शिव का ध्यान करता दूसरी और उसी शिव मंदिर में एक चोर भी प्रति दिन आता था वह आते ही शिवलिंग पर दंडे मारना शुरू कर देता और अपने भाग्य को कोस्ता हुआ भगवान को अपशब्द कहता अपने भाग्य का सारा तोश वह भगवान शिव पर मरता और उन्हें अन्याई वह पक्षपाती ठेहरा था एक दिन पंडित और चोर दोनों साथ साथ ही मंदिर में आये और अपने प्रति दिन की प्रक्रिया दोहराने लगे कुछ समय बाद दोनों मंदिर से बाहर आये तभी चोर को द्वार के बाहर आने पर सोने के सिक्कों से भरी एक ठेली मिली उसी स में पंडित के पैर में लोहे की कील से गहरा घाव हो गया। सोने के सिक्के मिलने से चोर को अत्यंत प्रसन्नता हुई। परंतु पैर में गहरा घाव होने के कारण पंडित बड़ा दुखी हुआ। बात करें तो आज के दिन इसे राजा बनकर इसे सिंधासन पर बैठना था। किन्तु इसके कर्मों ने केवल स्वर्ण मुद्रा का ही अधिकारी बनाया। ये सब इस चोर के दुशकर्म और आपके सतकर्मों से ही संभव हो पाया। वस्तुता अपना भाग्य निर्माता इसे स्वयम ही होता है। यदि वो अच्छे कर्म करेगा तो सुपरिनाम के रूप में अच्छा भाग्य पाएगा और अगर वो दुशकर्म करेगा तो फल्स्वरूप वो दुर्भाग्य का पात्र बनेगा। ले गए तो उसकी गाली बेकार हो गई। ऐसी शक्ति अपने अंदर अवश्य पैदा करनी चाहिए। जिससे कोई आपको चिदाना चाहे, जोश दिला कर गिराना चाहे, निंदा करके क्रोध दिलाना चाहे, द्वेश करके मार्क से भटकाना चाहे, मुकदमे बाजी में डा चाहे, परन्तु आप इन सबसे पूरी तरह प्रभावित रहे, यहाँ पर भी आपके सतकर्मों और आप पर परमात्मा की खृपा कार्य करती है। आज के वीडियो में इतना ही और अगर आपका कोई सवाल है, तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछे, और इस वीडिय चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले, धन्यवाद